तो आज हम बनाएंगे sabudana tikki, जिसको बनाना बेहद आसान है और बहुत करारी और crispy बनने वाली है। तो आवाज़ आप सुन सकते हैं। तो जैसा कि आपने आवाज़ सुना, बिल्कुल एकदम से करारी बनी है। फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है perfect मेजरमेंट के साथ परफेक्ट रेसिपी है, जिसको आप पूरा देखें, प्लीज़ स्किप ना करें। अगर आप स्किप करते हैं ना तो कुछ छोटे-छोटे पार्ट्स हैं जो स्किप हो जाते हैं और फिर उतनी परफेक्ट रेसिपी नहीं बनती है। तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को आप प्लीज़ पूरा देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। हेलो एवरीवन, मैं Jyoti, cook with Jyoti में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, sabudana tikki बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे लेना है साबूदाना। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी साबूदाना लिया है और हमें इसको अभी भिगोना है। तो sabudana tikki बनाने के लिए सबसे पहले आप मेजरमेंट फिक्स करें, कोई भी आप बॉल कटोरी सेट कर सकते हैं। उसके बाद में हमें यहाँ पे साबूदाने को तीन से चार घंटे के लिए भिगो के रखना है। sabudana tikki perfect बने उसके लिए साबूदाने को बहुत अच्छे से भिगो के लेना होता है। तो जब आप साबूदाने को इस तरीके से आप तोड़ के देखेंगे तो बिल्कुल इस तरीके से क्रश हो जाना चाहिए, उसमें दाना नहीं दिखना चाहिए। तो यहाँ पे हमने देखिए साबूदाने को भिगो के ले लिया है। अब यहाँ पे हमें लेना है मूंगफली। तो यहाँ पे एक कटोरी ही हमें मूंगफली लेनी है, जितना साबूदाना उतनी ही हमें मूंगफली लेनी है। और ये हमने अभी कच्ची मूंगफली ली है, इनको हल्का सा रोस्ट करके हम इस तरीके से इसका पाउडर बना लेंगे। आप चाहें तो छिलके के साथ बना सकते हैं या छिलके को स्किप कर सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे। लेकिन छिलके के साथ में भी आप ग्राइंड करेंगे तो कोई परेशानी नहीं आएगी। अब यहाँ पे हमें लेना है एक बोल, उसमें ऐड करेंगे हम साबूदाना। यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि जो साबूदाना हमने भीगा हुआ लिया है वो एकदम से खिला खिला है, वो बिल्कुल भी चिपका नहीं है, एकदम से ऐसे लग रहा है जैसे कि मोती है। तो इस तरीके का साबूदाना भिगोने के लिए आपको सिर्फ साबूदाने को धुलना है और सिर्फ उतना ही उसमें पानी रखना है कि वो अच्छे से डूब जाए, उससे ज़्यादा पानी आपको नहीं लेना है। और उसके बाद में यहाँ पे हमें लेना है उबला हुआ आलू। तो आलू हमने यहाँ पे मैश करके लिया है। जितना भीगने के बाद साबूदाना होता है, तो जैसे आधा बोल यहाँ पे साबूदाना था तो मैंने आधा बोल ही यहाँ पे उबला हुआ आलू लिया है। बिल्कुल आप इसी मेजरमेंट से आलू यहाँ पे ऐड करें। उसके बाद में यहाँ पे लेना है बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसको तीखा बनाने के लिए लेंगे हम हरे मिर्च। यहाँ पे हम लाल मिर्च का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। और उसके बाद में स्वाद के अनुसार हमें यहाँ पे सेंधा नमक और थोड़ा सा हम यहाँ पे काली मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे। इससे ज़्यादा मसाले हम इसमें ऐड नहीं करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे हमने जो मूंगफली को ग्राइंड करके रखा था उसको भी हमें यहाँ पे ऐड कर देना है। तो मेजरमेंट जो है मैं फ्रेंड डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूँगी, बिल्कुल सेम मेजरमेंट से ही आप बनाएं, बिल्कुल perfect आपकी टिक्की बनेगी। अब यहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा कुछ मसाले वगैरह ऐड नहीं करना है क्योंकि ये व्रत का है। हम इसमें सिर्फ आधा चम्मच जीरा और ऐड कर देंगे, इसके बाद बिल्कुल भी नहीं। अब आपको यहाँ पे बिल्कुल बढ़िया से इसको मिला लेना है और हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगाना है ताकि हम जब इसकी टिक्की बनाएं तो ये बिल्कुल हाथों पे चिपके ना। और इस तरीके से आपको अच्छे से प्रेस करते हुए, दबाते हुए, ताकि वो ऑयल में जाके खुले ना, उसके लिए इस तरीके से इसको लॉक करते हुए आप इसकी बिल्कुल बढ़िया से इस तरीके से टिक्की बना लेंगे। और सारी ही टिक्की हमें इस तरीके से बना लेनी है। फ्रेंड्स, टिक्की आप बना के ज़्यादा देर के लिए ना रखें क्योंकि इसमें नमक मिला हुआ होता है, ये पानी छोड़ना स्टार्ट कर देता है बैटर हमारा। अब इसको हम फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के लिए ऑयल को भी आपको बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे गर्म नहीं करना है और बहुत ज़्यादा ठंडे ऑयल में भी हम अपने टिक्कियों को नहीं ऐड करेंगे, वरना ये बहुत ज़्यादा ऑयल अब्जॉर्ब कर लेंगी। तो बिल्कुल इस तरीके का आपको ऑयल लेना है कि हम जब टिक्कियों को उसमें डालें तो उसको फ्राई होने में थोड़ा सा टाइम लगे और बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे इसको आपको फ्राई करना है तब तक कि जब तक इसमें बहुत अच्छा प्यारा सा एक गोल्डन कलर ना आ जाए। तो देखिए यहाँ पे कितना बढ़िया प्यारा सा गोल्डन कलर इसके अंदर आ गया है। तो बिल्कुल आप मीडियम फ्लेम पे इसको जो है फ्राई करेंगे ताकि ये बहुत अच्छे से क्रिस्पी हो जाए, अंदर तक इसके अंदर जो है क्रिस्पीनेस जाए। तो देखिए हमें अब इसको निकाल लेना है, बहुत ज़्यादा हम इसका डार्क कलर नहीं करेंगे। अब इनको हम निकाल लेते हैं और बाकी जो हमारी टिक्कियाँ हैं उनको भी हमें इसी तरीके से फ्राई कर लेना है। तो सभी को आप इस तरीके से जो है अगर हाफ फ्राई कर लें। तो यहाँ पे देखिए मैंने बाकी टिक्कियों को भी इसी तरीके से गोल्डन कलर आने तक अच्छे से फ्राई कर लिया है। और फ्रेंड्स यकीन मानिए अगर आप मेरी वाली मेजरमेंट से आप बनाते हैं तो आपकी टिक्कियाँ बिल्कुल एकदम से इसी तरीके से perfect बनने वाली हैं। तो ये देखिए मैंने सभी टिक्कियों को बना लिया है और बिल्कुल एकदम से खस्ता करारी और बहुत टेस्टी बनने वाली है। तो बिल्कुल आप मेरी मेजरमेंट से बना सकते हैं, आपकी टिक्की बनाने में कोई परेशानी नहीं आएगी। फिर भी अगर आपको कोई परेशानी आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। तो यहाँ पे देखिए सब टिक्कियाँ बन के रेडी है और क्रंचीनेस तो इसका आप देख ही सकते हैं कि ये कितना क्रिस्पी बनी है और इसने बिल्कुल भी ऑयल एब्जॉर्ब नहीं किया है। तो इस तरीके से आप बिल्कुल खस्ता करारी टिक्की बनाकर व्रत में एंजॉय कर सकते हैं। और फ्रेंड्स वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और साथ के साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। वैसे फ्रेंड्स मैंने आप लोगों के साथ व्रत की बहुत सारी रेसिपीज़ शेयर की हैं। अगर आपने मेरी रेसिपीज़ को नहीं देखा है तो प्लीज़ आप मेरे आई बटन में भी उसको चेक कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में उनकी जो लिंक है वो शेयर कर दूंगी, आप उनसे भी जो है मेरी रेसिपीज़ को देख सकते हैं। वो भी बहुत ईजी और आसान तरीके से मैंने उनको बताया है। तो प्लीज़ मेरी रेसिपीज़ को ज़रूर देखें और मुझे कमेंट्स करके बताना मुझे ना भूलें। आपके कमेंट से मुझे मोटिवेशन मिलता है, तो प्लीज़ मुझे मोटिवेट करते रहें। मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसे ही आसान नेक्स्ट रेसिपी में। And thanks for watching my video and bye bye.